हेलो गाइस, आज की रेसिपी है झटपट बनने वाले mug cake की। सो, इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले लिया है एक कॉफ़ी मग और उसमें ऐड करेंगे चार चम्मच मैदा यानी रिफाइंड फ्लावर। और अगर आपका मग बहुत ज़्यादा बड़ा है तो उसमें एडिशनल मैदा भी ऐड कर सकते हैं। मैदा डालने के बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ baking powder one fourth spoon से भी थोड़ी सी कम और उससे भी कम यानी एक से दो पिंच ऐड करी उसमें बेकिंग सोडा। नेक्स्ट इसमें मैंने ऐड की है शक्कर पाउडर यानी शुगर पाउडर करीबन डेढ़ चम्मच एंड इसकी क्वांटिटी भी आप इंक्रीज़ कर सकते हैं। फिर ऐड किया है इसमें cocoa powder half spoon. Next इसका लिक्विड बैटर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दूध अप्रॉक्स पाँच से छः चम्मच। और फिर इसे मिक्स करते टाइम मुझे इसकी क्वांटिटी थोड़ी सी कम लगी तो मैंने इसमें ऐड कर लिया था थोड़ा सा और दूध, यानी मैंने अप्रॉक्स इसमें डाला है हाफ़ कटोरी दूध। और फिर इसे अच्छे से मिक्स करते हुए स्पून की हेल्प से हमें बैटर को रेडी कर लेना है। बैटर की क्वांटिटी थोड़ी सी थिक होनी चाहिए। और लास्ट में एक्स्ट्रा फ्लेवर्स के लिए मैंने ऐड किए हैं इसमें डार्क चॉकलेट। आप चाहें तो इसमें चॉको चिप्स भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इन दोनों को अवॉइड भी कर सकते हैं। इसका लास्ट स्टेप होगा इसे माइक्रोवेव में बेक करना। और इसे बनाने के लिए माइक्रोवेव को प्री हीट करने की कोई भी नीड नहीं है, तो हमें उसे प्री हीट बिल्कुल भी नहीं करना है। और डायरेक्टली मैं इस पर प्रेस करी हूँ एक मिनट का टाइमर बटन एंड उसके बाद स्टार्ट का बटन। और मेरा केक एक मिनट में बन के रेडी हो चुका था, लेकिन अगर आपको लगे कि आपका केक बन के रेडी नहीं हुआ तो आप उसका टाइम थोड़ा और सेट कर सकते हैं। एंड फाइनली मेरा mug cake बन के तैयार है। सो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thanks for watching my video.